Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी Mistakes की जो एक Crypto Investor करता है during his journey in cryptocurrency. बहुत सारी ऐसी Mistakes हैं जो होती है from a crypto traders, but कौन सी ऐसी टॉप Mistakes हैं, कैसे वो उनको रेक्टिफाई कर सकता है, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते हैं, किसी को भी आपने अपने Crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने Crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो Crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। आज की डेट में जहां पे cryptocurrency की इतनी बात चल रही है, everybody is interested to find out कि कौन से क्रिप्टोज में वो इन्वेस्ट करे, कौन से Crypto टोकन जो है वो आगे जाके अच्छे खासे रिजल्ट्स उनको दे सकते हैं, अच्छे खासे रिटर्न्स उनको दे सकते हैं ऑन their investment. But इसी के साथ साथ कुछ ऐसी Mistakes हैं जो ऑलमोस्ट सारे के सारे Crypto Investor करते हैं। The first biggest mistake is not deciding कि आपने कब एग्जिट करना है फ्रॉम the cryptocurrency. आज की डेट में ऑल्दो मार्केट जो है वो बेरिश चल रही है, बट कल की डेट में जब 2023-24 की हम लोग बात कर रहे हैं, जहां पे एक बुल रन आएगा मार्केट में, वहां पे लोगों का टारगेट जो है वो डिफाइंड नहीं होता। आपने अपना टारगेट सेट करना है, आपने डिसाइड करना है कि कितने में आप उसको सेल करोगे, क्योंकि होता क्या है, जब भी बुल मार्केट आएगी लोग जो है और ग्रीडी होते हैं on the investment that they have made. आज की डेट में कहीं किसी को 10%, 20% यहाँ पर रिटर्न आता है तो वो वेट करता है कि यार 30%, 40% या 50% रिटर्न इसमें मुझे और मिल सकता है, तो let me wait on it, let me just set on it and देखते हैं कि कितना रिटर्न हमें मिल सकता है। उसी के साथ साथ ये भी इंपॉर्टेंट है कि आप अपना प्राइस टारगेट खुद डिसाइड करो। किसी का क्या प्राइस टारगेट है, क्या उसका प्राइस प्रेडिक्शन है, उस पर मत जाओ, वो ज्यादा बेटर होता है आपके इन्वेस्टमेंट के लिए। आज के डेट में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन जाते हैं, सर्च करते हैं about price prediction. Price prediction सबकी अलग अलग होती है, सबके अपने अपने थंब रूल हैं टू डिसाइड ऑन क्या उनका प्राइस टारगेट होना चाहिए, बट सबका प्राइस टारगेट सेम नहीं हो सकता। ये चीज हम लोगों ने याद रखनी है, आप लोगों ने याद रखनी है एज अ Crypto Investor. आप लोगों ने अपने क्रिप्टोज का, अपने इन्वेस्टमेंट का खुद ही प्राइस टारगेट जो है वो सेट करना है। That is very important for everybody, जहां पे आप उसको सेल ऑफ करोगे। एंड ये नहीं कि जब आपका प्राइस टारगेट मीट हो जाए तो आप में ग्रीड आता है, हर आदमी में ग्रीड आता है, आप में भी ग्रीड आए, बोले नहीं यार 10% और सही, 20% और सही, थोड़ा सा रिस्क और ले लेते हैं। वो सारी चीजें आप लोगों ने नहीं करनी। Once you have decided the price target, stick on it. The second biggest mistake जो आज की डेट में बहुत सारे Crypto Investor करते हैं is not having patience. आज की डेट में जहां पे हम सबको पता है कि मार्केट बेयरिश चल रही है, सारे के सारे ऑल्ट कॉइन्स गिरे हुए हैं, बिटकॉइन गिरा हुआ है, इथीरियम गिरा हुआ है from their all time high, वहीं पे लोगों का पेशेंस जो है वो काम नहीं कर रहा। लोग बोल रहे हैं हड़बड़ी में है कि यार क्या होगा, what will happen next, and बहुत सारे सर्चेस कर रहे हैं ऑन इंटरनेट कि क्या होगा आगे जाके। यस, एक चीज होती है on studying on the crypto जिसमें आपने इन्वेस्ट कर रखा है, but there is always another thing जहां पे आप नर्वस होकर स्टडी कर रहे होते हो। जहां पे आप नर्वस होकर स्टडी कर रहे हो, ऑब्वियसली फड इतना फैला हुआ है मार्केट में because of the bear market कि आपको कहीं ना कहीं लगता है कि यार मैं अभी बाहर निकल जाऊं from the cryptocurrency market, अभी नहीं एंटर करूं तो बेटर है, या मैंने जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है वो मैं लिक्विडेट कर दूं। Patience is the virtue.
फाइनली अगर आपने अपने Crypto के बारे में पढ़ रखा है, उसके आगे का रोड मैप अगर आप जानते हो, क्या क्या उसमें चीजें होंगी, क्या क्या उसमें डेवलपमेंट होगी, and if you believe in them, आप लोग होल्ड ऑन कर सकते हो उन Crypto को। अगर आपने उतनी इन्वेस्टमेंट डाल रखी है तो बहुत अच्छी बात है। Yes, it is a totally different thing जब आप ज्यादा पैसा डाल देते हो किसी भी Crypto में या total cryptocurrency investment portfolio में अपने, वहां पे जहां पे ज्यादा पैसे डालते हो तो बट ऑब्वियस अगर मार्केट यहां से दस परसेंट भी नीचे आती है तो वो बहुत नर्वस करती है आपको। वो नर्वस आपको इस तरीके से करती है कि आप लोग डिसाइड कर लेते हो कि चलो यार जितना लॉस हुआ हुआ, अब मैं इस मार्केट से बाहर चले जाता हूं because मुझे कोई स्कोप आगे नजर नहीं आ रहा। So those are the things which you will have to watch out for. FUD जो है फैलाने वाले बहुत सारे लोग हैं आज की डेट में। बहुत सारे लोग आके आपको ये बोलेंगे यार Crypto मार्केट तो खत्म हो गई है, इसमें कुछ भी नहीं बचा, all alt coins are down, eighty percent, ninety percent, hundred percent down हो जाएंगे, जीरो का हो जाएगा। सो ये सारी चीजें मार्केट में फैलती हैं when the market is down, but यही लोग हैं जो चुप हो जाते हैं when the market goes up. जब बुल रन आता है, अक्टूबर के मंथ में हमने देखा था कैसे बुल रन आया था टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, वहां पे सारे के सारे फड जो फैलाने वाले लोग हैं वो गायब हो गए थे फ्रॉम the market. ये चीजें आप लोगों ने ध्यान में रखनी है एंड कॉन्सेंट्रेट करना है आपने अपनी इन्वेस्टमेंट में, कॉन्सेंट्रेट करना है आपने अपनी क्रिप्टोज में। You will have to look into what cryptos are you holding, you will have to decide कि कौन से Crypto में आप इन्वेस्ट करोगे, and that is the next point. आज की डेट में बहुत सारे लोग जब इन्वेस्टमेंट करने जाते हैं इन cryptocurrency, वो सर्च करते हैं ऑन यूट्यूब, वो सर्च करते हैं ऑन गूगल कि कौन सा Crypto हम परचेज करें, किस Crypto में क्या चीजें चल रही है। That can be a part of your research, but वो कंप्लीट रिसर्च आपकी नहीं होती है। कंप्लीट रिसर्च आपकी तभी होगी जब आप उसके बारे में रोड मैप पढ़ लोगे, खुद उस पर ट्रस्ट करोगे, टेलीग्राम में आप ज्वाइन करते हो, ट्विटर में आप फॉलो करते हो, सारी जगह जब आपने रिसर्च कर ली होती है and then when you are confident, तभी आप किसी भी Crypto में पैसा डाल सकते हो। Not on the basis of कि आपने एक वीडियो देख ली या एक आर्टिकल पढ़ लिया ऑन गूगल, उसके बेसिस में अगर आप पैसा डाल रहे हो तो आप ये मान के चलो कि आप कहीं ना कहीं नर्वस होकर आप सेलिंग करोगे ही करोगे। जहां पे मेरी जो इन्वेस्टमेंट है that is according to my research. Yes, उसमें लॉसेस भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको कई बार बोला, कई ऐसे क्रिप्टोज हैं जो शायद जीरो भी हो सकते हैं, बट उसी के साथ साथ ये भी इंपॉर्टेंट है कि आप लोग जब अपना पैसा डालते हो, because that is your hard money, आप लोग अपनी रिसर्च करके जो भी Crypto आपको पसंद है, जिस भी Crypto के बारे में आपने रिसर्च कर रखी है, उसी में इन्वेस्ट करो, ना कि आंख बंद करके जिस Crypto के बारे में हम बता रहे हैं या कोई और बता रहा है या गूगल बता रहा है उनमें इन्वेस्टमेंट ना करें, क्योंकि सबके अलग-अलग इन्वेस्टमेंट टेक्निक्स होती है। कैसे वो इन्वेस्ट कर रहा है, कितना पैसा वो इन्वेस्ट कर रहा है, क्या उसमें रिटर्न्स मिलेंगे, सबकी एक्सपेक्टेशन अलग होती है। मेरी एक्सपेक्टेशन एंड आपकी एक्सपेक्टेशन ऑलमोस्ट सेम नहीं हो सकती किसी भी टाइम में। ये चीजें आप लोगों को जाननी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसी के साथ बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की कि डोंट मैरी अ Crypto. अब डोंट मैरी अ Crypto क्या होता है कि कोई भी एक ऐसा Crypto, हर आदमी के पास एक ऐसा Crypto होता है जिससे वो बहुत ज्यादा प्यार करता है एंड वो जब भी नीचे आता है वो उसको डीसीए करता रहता है, कंटिन्यू डीसीए करता रहता है एंड वो होल्ड करके रखता है वो Crypto को, वो होल्ड करके रखता है जब तक वो उसको लखपति या करोड़पति ना बना दे। ये गलती बहुत बड़ी रहती है इन Crypto मार्केट, बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं, बट आप लोगों ने इससे बाहर आना है।
I also love few crypto, मुझे भी कुछ Crypto ऐसे बहुत ज़्यादा पसंद है जो मैं होल्ड करके बैठा हूं अपने पोर्टफोलियो में। कई Crypto उनमें से ऐसे हैं जो आज की डेट में काफ़ी लॉसेज में चल रहे हैं, बट उसका मतलब ये नहीं कि मैं उनको सेल कर रहा हूं या मैं खाली उन्हीं को परचेज करता जा रहा हूं। I am looking to diversify my investment. जहां पे इन्वेस्टमेंट डाइवर्सिफिकेशन की बात आती है, आप वो तब तक नहीं कर पाओगे जब तक आप एक Crypto अपने माइंड से बाहर नहीं निकाल देते। यस, हमारा first portfolio and second portfolio में काफी क्रिप्टोज, काफी टोकन्स हैं, उसमें काफी ऐसे क्रिप्टोज भी हैं जो आज की डेट में शायद प्रॉफिट में भी हैं, शायद लॉसेज में भी हैं। बट इसका मतलब ये नहीं कि जो प्रॉफिट में हम वो परचेज करे जाएं या जो लॉसेज में है खाली वो ही परचेज करे जाएं। We need to diversify, we need to see the positive and negative both and think कि हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट। क्या हम अपना पोर्टफोलियो और इंक्रीज करेंगे, क्या हम कोई नया Crypto परचेज करेंगे, क्या हम कोई नया टोकन परचेज करेंगे, या हमने ऑलरेडी जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है उन्हीं Crypto में हम डीसीए करते हुए चलेंगे। That is actually your call. And जो लास्ट मिस्टेक है, आप उस पॉइंट में आते हैं। ये पॉइंट ऐसा है जो 80 टू 90% जो Crypto Investor है वो करता है। ये वो पॉइंट है जहां पे काफी जो Mistakes हैं इन cryptocurrency वो होती हैं। अब ये क्या मिस्टेक है, क्या ऐसी चीजें हैं? कभी भी हम जब देख रहे होते हैं cryptocurrency, कौन सी Crypto हम परचेज करें, कौन सा टोकन हम परचेज करें, we always follow few people. कुछ दो चार लोगों को हम फॉलो करते हैं, गूगल में फॉलो करते हैं, आर्टिकल्स पढ़ते हैं लोगों के। Those people tell you their assumption and speculation. मैं भी यहाँ पे बैठ के आपको अपनी अजम्पशन एंड अपनी स्पेकुलेशन बता रहा हूँ। I can be wrong and ये मैंने काफी वीडियोस में भी बोला है। जो भी आर्टिकल लिख रहा है, जो भी वीडियो बना रहा है, वो कहीं ना कहीं गलत भी हो सकता है, बिकॉज उनकी अपनी स्पेकुलेशन रहती है, उनकी अपनी अजम्पशन रहती है। सो फॉर एग्जांपल हम ये मान के चलते हैं कि बीटीसी जो है वो टेन थाउजेंड डॉलर्स तक आएगा। हम ये मान के चलते हैं कि बीटीसी जो है टेन थाउजेंड डॉलर्स तक आएगा। अगर किसी आदमी को ये कंफर्म पता है एंड वो आपको ये बोलता है कि नहीं बीटीसी जो है वो टेन थाउजेंड डॉलर्स तो आएगा ही आएगा, तो क्या उस आदमी ने जो आपको ये बता रहा है कि वो टेन थाउजेंड डॉलर तक पहुंचेगा बीटीसी एंड ऑल्ट कॉइन गिरेंगे, क्या उसने अपना सारा पोर्टफोलियो लिक्विडेट कर दिया because he must be waiting कि बीटीसी जो है वो टेन थाउजेंड डॉलर्स तक तो पहुंचेगा? बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज ही नोज कि वो उसकी अजम्पशन है, वो उसकी स्पेकुलेशन है and he might be wrong. अगर कोई आदमी कॉन्फिडेंटली ये बोलता है कि बीटीसी टेन थाउजेंड डॉलर्स तक पहुंचेगा, my next question should be कि कब तक पहुंचेगा, कौन सी स्पेसिफिक डेट है। अगर आपको ये पता है कि बीटीसी टेन थाउजेंड डॉलर पहुंचेगा, give me a specific date कि जब बीटीसी टेन थाउजेंड डॉलर्स तक पहुंचेगा। एंड I am sure इसका आंसर किसी के पास नहीं होगा, बिकॉज सब लोग अपनी अजम्पशन बताते हैं, सब लोग अपनी स्पेकुलेशन बताते हैं, क्या चीजें हो सकती है मार्केट में, मार्केट की कंडीशन आपको बताते हैं, मार्केट फॉल कर सकती है, नहीं कर सकती, दोनों के रीजंस होते हैं। आज की डेट में भी जहां पे मार्केट बैठी है, यस लोग ये बोल रहे हैं कि बेयरिश सेंटीमेंट जो है मार्केट में है, है बिल्कुल है because of the macro economics, but उसी के साथ साथ क्या मार्केट नीचे गिरेगी? Probably yes. क्या मार्केट यहां से ऊपर जा सकती है? Probably yes. दोनों चीजें मार्केट में हो सकती हैं। लुकिंग इनटू द investor, आज की डेट में जहां पे मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन इतनी बुरी चल रही है, everybody is speculating, everybody is assuming कि मार्केट जो है फॉल करेगी, बीटीसी फॉल करेगा एंड साथ ही साथ ऑल्ट कॉइन्स भी फॉल करेंगे। And that is what we also tell you.
कि मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस को अगर हम देखें तो कंडीशंस इतनी अच्छी नहीं है, बट उसी के साथ साथ हम ये कहीं पे भी नहीं बोलते कि बीटीसी जो है वो टेन थाउजेंड तो आएगा ही आएगा। अगर हम आपको ये बोलते हैं तो उसी के साथ साथ हम अपना पोर्टफोलियो नहीं खड़ा कर रहे होते, बिकॉज अगर हम इतने श्योर होते कि बीटीसी टेन थाउजेंड डॉलर आएगा या थर्टीन थाउजेंड डॉलर आएगा फॉर एग्जाम्पल, तो क्या हम अपना पूरा पोर्टफोलियो लिक्विडेट करके बैठे हुए हैं कि बीटीसी थर्टीन थाउजेंड डॉलर आएगा? बिल्कुल भी नहीं। हमने अपना पोर्टफोलियो खड़ा कर रखा है। हम आज की डेट में भी डीसीए कर रहे हैं, which is the best thing which I can do right now with my crypto portfolio. आप लोग क्या कर रहे हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। ये सारी चीजें हैं, ये सारे Mistakes हैं जो एक Crypto Investor करता है। Yes, you should listen to people, क्योंकि वहां से आपको पता रहता है कि किस Crypto में क्या चीजें हो रही है, क्या चीजें नहीं हो रही है। But final call is yours, कौन से Crypto में आपने invest करना है, कौन से Crypto को आपने इग्नोर करना है। जैसे कि हम बोलते हैं सब लोगों की अपनी अजम्पशन है, सब लोगों की अपनी स्पेकुलेशन है। I believe in few crypto, शायद वो क्रिप्टोज में आप लोग बिलीव नहीं करते हो। सारी चीजें जो है वो आपने अंडरस्टैंड करनी है एंड अकॉर्डिंगली अपना पैसा जो है वो डालना है इन इन्वेस्टिंग इन cryptocurrency. ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, इन चीजों को आप कभी भूलना मत। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.